Hello friends, आज हम बात करेंगे और एक नए क्वेश्चन सेट के बारे में जो कि इतिहास यानी हिस्ट्री के हैं और ये सेट नंबर 16 है। तो यदि आप किसी दूसरे सब्जेक्ट के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सेट को देखना चाहते हैं तो वीडियो के प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं और यदि आप हमारे अपडेट से जुड़े रहना चाहते हैं तो अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो भारत में खोजा गया सबसे पुराना शहर था, तो इसका सही आंसर होगा हड़प्पा। प्राचीन नगर तक्षशिला निम्नलिखित में से किनके किनारे बसा है? तो इसका सही आंसर होगा सिंधु तथा झेलम। हड़प्पा संस्कृति की जानकारी का प्रमुख स्रोत है तो पुरातात्विक खुदाई। मोहनजोदड़ो कहां स्थित है? इसका सही आंसर होगा सिंध। सिंधु सभ्यता का कौन सा स्थान भारत में स्थित है? तो इसका सही आंसर होगा लोथल। निम्नलिखित में से किस पुरातत्वविद ने सिंधु घाटी सभ्यता के स्थल मोहनजोदड़ो की प्रारंभिक खोज की? तो इसका सही आंसर होगा रखाल दास बनर्जी। निम्नांकित में कौन सुमेल नहीं है, यानी सही मिलान किया हुआ नहीं है? तो इसका आंसर होगा कालीबंगा हरियाणा। निम्नलिखित में से किस मध्य पाषाणिक स्थल से पशुपालन के साक्ष्य उपलब्ध हुए हैं? तो इसका सही आंसर होगा सराय नाहर राय। हड़प्पा सभ्यता किस काल से संबंधित थी? तो इसका सही आंसर होगा कांस्य युग। लोथल नामक स्थान पर निम्नोक्त सभ्यता में से किसका जहाजी मालघाट था? तो इसका आंसर होगा सिंधु घाटी। सिंधु घाटी सभ्यता का पतन नगर था, तो इसका सही आंसर होगा लोथल। निम्नलिखित विद्वानों में से हड़प्पा सभ्यता का सर्वप्रथम खोजकर्ता कौन था? तो इसका सही आंसर होगा दयाराम साहनी। सिंधु घाटी की सभ्यता मूलतः, तो इसका सही आंसर होगा आदिम थी। सिंधु सभ्यता का पतन नगर यानी बंदरगाह कौन सा था? तो इसका आंसर होगा लोथल। निम्न में से कौन सिंधु घाटी सभ्यता की विशेषता नहीं थी? तो मकानों के दरवाजे पिछली ओर खुलते थे। सिंधु घाटी सभ्यता जानी जाती है तो अपने नगर नियोजन के लिए।
सेंधव स्थलों के उत्खनन से प्राप्त मुहरों पर निम्नलिखित में से किस पशु का सर्वाधिक उत्कीर्ण हुआ है? तो इसका सही आंसर होगा बैल। सिंधु सभ्यता का सर्वाधिक उपयुक्त नाम क्या है? तो हड़प्पा सभ्यता। निम्नलिखित सिंधु संस्कृति स्थलों में से कौन सा एक बंदरगाह के विद्यमान होने का प्रमाण दर्शाता है? तो लोथल। हड़प्पा संस्कृति के संदर्भ में शैलकृत स्थापत्य के प्रमाण कहाँ से मिले हैं? धोलावीरा से। हड़प्पा सभ्यता के संपूर्ण क्षेत्र का आकार किस प्रकार था? तो त्रिभुजाकार। निम्नलिखित आहार में से कौन सा आहार सिंधु घाटी सभ्यता के व्यक्तियों का मुख्य आहार था? तो इसका सही आंसर होगा गेहूँ। सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों के संबंध में क्या सत्य है? तो ये मूर्तियों का निर्माण करते थे, मंदिरों का नहीं। तो यही जो है सत्य है। हड़प्पा सभ्यता की खती या भंडारगिरी सबसे अधिक कहाँ पाए गए? तो हड़प्पा में। हड़प्पा कालीन समाज किन वर्गों में विभक्त था? तो विद्वान, योद्धा, व्यापारी और श्रमिक। किस आधार पर हड़प्पा सभ्यता का काल निर्धारण 2500 ईस्वी पूर्व एवं 1750 ईस्वी पूर्व के मध्य किया गया है? तो इसका सही आंसर होगा रेडियो कार्बन परीक्षण से। निम्न में से कौन सी विशेषता नवपाषाण युग की नहीं है? तो मनुष्य के अस्थायी निवास बनने का आरंभ। हड़प्पा सभ्यता के अंतर्गत हल से जोते गए खेत का साक्ष्य कहाँ से मिला है? तो कालीबंगा से। हड़प्पावासी किस वस्तु के उत्पादन में सर्वप्रथम थे? तो कपास। सिंधु घाटी की सभ्यता में लोगों का धर्म मुख्यतः किस पर आधारित था? तो मातृ देवी की पूजा पर। कालीबंगा कहाँ स्थित है? तो राजस्थान में। सेंधव सभ्यता के महान स्नानागार कहाँ से प्राप्त हुए हैं? तो मोहनजोदड़ो से। सेंधव सभ्यता की ईंटों का अलंकरण किस स्थान से मिला? तो कालीबंगा से। मांडा का पुरातत्व जो भारत की सीमा के अंतर्गत हड़प्पीय संस्कृति के सबसे उत्तरी छोर को अंकित करता है, किस नदी पर है? तो चेनाब नदी पर।
पैमानों की खोज ने यह सिद्ध कर दिया कि सिंधु घाटी के लोग माप और तोल से परिचित थे। यह खोज कहां पर हुआ? तो लोथल में। हड़प्पा सभ्यता के बारे में कौन सी उक्ति सही है? तो उन्हें अश्वमेध यज्ञ की जानकारी थी, ये जो है सही नहीं है। गाय उनके लिए पवित्र थी, ये भी सही नहीं है। उन्होंने पशुपति का सम्मान करना आरंभ किया, ये जो है सही है। युग्म समाधान का साक्ष्य कहां से प्राप्त हुआ है? तो लोथल से। सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि कौन सी थी? तो जो है अभी तक जो है इस लिपि को जो है पढ़ा नहीं जा सका है। सिंधु घाटी के लोगों का संबंध था, तो इसका सही आंसर होगा सुमेरिया से।